बच्चों अब कुछ इंडारेक्ट मेथड देखने जा रहे हैं लाज डिस्टेंसेज मेजर करना है कि आपको थोड़ी दूर पे एक हिल दिखाई दे रही है अब आप हिल का हाइट कैसे मेजर करोगे या फिर आपको काफी दूर पे एक पोल दिखाई दे रहा है मानलो एक इलेक्ट्रिक पोल है आप उसके इलेक्ट्रिक पोल पे चर्ड नहीं सकते बट इलेक्ट्रिक पोल की आप हाइट मेजर करना चाहते हो तो कुछ indirect methods हैं, जिनसे हम long distances measure कर सकते हैं, पहले हम indirect method देखेंगे, जैसे कि हम हम electric pole की height measure करनी है, दूसरा देखेंगे, एक hill की height measure करनी है, और फिर हम आगे move करेंगे, स्वर्गिय objects पे, moon का size measure करना है, कोई nearby star की दोरी measure करनी है, तो हमारा topic है, indirect method for measuring large distances, उसमें पहला है accessible object, इसमें हमारा पहला आगया accessible object, जिस object तक आप पहुँच सकते हो, तो बहुत ही simple बात है, आपको यह height measure करनी है, आप उस object से कुछ दूरी पे खड़े हो करके, उसके highest point का angle of elevation measure कर लो, वो angle अगर theta है, तो इस triangle के अंदर tan theta हो जाएगा, h by x, tan theta will be perpendicular by base, और यहां से x हो जाएगा, या rather h हो जाएगा आपका, x tan theta, तो आप जो है, वो इसकी height measure कर सकते हो, x measure करना है तो वो h cot theta हो जाएगा, आपको object की दूरी measure करनी है, चाहे उसकी height measure करनी है, वो आप दोनों ही measure कर सकते हो, आपके पास बस theta होना चाहिए, और x और h में से कोई एक चीज होनी चाहिए, दूसरी चीज अपने आप आप आजाएगी, इसमें दूसरा देखते है, inaccessible object, जैसे कि पहाड है, पहाड की height measure करनी है, इनक्सेसिबल object, तो इनक्सेसिबल object का scene बहुत simple है, यह object है, object की height fix है, कुछ दूरी पे आप खड़ेते, उसके highest point का angle of elevation theta 2 बना, आप d distance closer चले गए, फिर highest point का angle of elevation बना theta 1, यह दूरी आप x मान लो, राइट, तो आप जानते हो, कि इस triangle के अंदर, cot theta 1 होगा, base upon perpendicular, x upon h, और इस triangle के अंदर, cot theta 2 होगा, d plus x, d plus x upon h, राइट, अब आप दोनों को subtract कर सकते हो, cot theta 2 minus cot theta 1, आएगा हमारा h common ले लेते हैं, d plus x minus x, तो आ गया हमारा solution, d by h, cot theta 2 minus cot theta 1 is d by h, बस आपको इस position पे angle measure करना है, angle आपने measure किया, कुछ distance आप कितना pass गए उसके, hill के, यह hill मान लो आप, आप उसके कितना pass गए, वो distance आपको पता होगा, उसके बाद में क्या angle बन रहा होगा, वो भी आप निकाल लेंगे, आप इस formula में डालेंगे, theta 2 आपको पता है, theta 1 आपको पता है, d distance आप कितना closer गए, और height जो है वो h है, तो d पता हैं आपको, theta 2 और theta 1 पता हैं, तो आप h height निकाल सकते हैं, बहुत ही easily, राइट बच्चों, note करिए आप इसे, इन डारेक्ट मेथेड पॉर मेजरिंग लार्ज डिस्टेंसिज में बच्चों, अगला मेथेड है हमारा, parallax मेथेड, parallax जो होता है, उसका मतलब होता है, apparent shift in position of an object, when seen from two different locations, अगर एक ही object को आप अलग-अलग location से देखोगे, तो वो object आपको हलका सा shift होता हुआ नजर आएगा, आप, मैं board पे यहाँ पर एक dot बनाता हूँ, और एक बार left eye से देखता हूँ, right eye को close करके, और एक बार right eye से देखता हूँ, left को close करके, यह dot shift होता हुआ नजर आएगा, इस apparent shifting को हम parallax कहते हैं, right, तो parallax क्या है बच्चों हमारा, parallax है हमारा apparent shift in position, parallax है, apparent shift in position, of an object, when seen from, when seen from two different locations, when seen from two different locations, अगर आप दो different locations से एक object को देखोगे, तो उसकी position shift होती भी नजर आएगी, उस apparent shifting को आप parallax कहते हैं, एक object है, आपने पहले left eye से देखा, फिर right eye से देखा, एक बार में एक ही eye से देखा, आपको इस shift होता नजर आएगा, लेकिन actually में तो object वहीं पर है, यहाँ पर जो यह angle बनता है, उसे बोलते हैं, parallax angle, और इन दो positions, जहाँ से object को देखा गया है, इन दोनों positions के बीच की दूरी को बोलते हैं, basis, B से denote कर लेते हैं, तो एक object को दो position से देखने पे, उसकी position shift होती नजर आती है, इसी phenomenon को हम parallax कहते हैं, अब हम इस method को समझते हैं, हमें अब एक nearby star की दूरी नापनी है, nearby stars, टी गलती से लगा जाता, distance of nearby stars देखेंगे बच्चों, parallax method के इंदर बच्चों हमारा part है, distance of nearby stars, important topic है, समझते हैं क्या करना, distance of nearby stars, आपको nearby stars की दूरी नापनी है, तो ध्यान से समझना है, क्या होगा, simple experiment है, आपके बस अच्छा telescope है, तो आप try कर सकते हो, यह अर्थ की orbit है, Earth's orbit, फिलाल अर्थ या, orbit around the sun, फिलाल अर्थ यहाँ पे है, और एक nearby star यहाँ पे है, एक बहुत दूर कोई star है, far away star, F लिख देता हूँ उसे, तो मैंने पहले telescope को देखा, और वो far away, दूर वाले star से आती भी light देखी, किस angle पे आ रही है, इस तरह से, उस पे set किया, telescope, उसके बाद, इस पास वाले star पे set किया, telescope, और देखा, कि चलो भईया, angle बन रहा है, theta 1, let it be theta 1, 6 महिने के बाद, मैं फिर से घर की छत पे गया, मुझे पता है, 6 महिने बाद, अर्थ अल्मूस्ट अपनी, diametrically opposite position पे आ जाएगी, अर्थ बिल्कुल opposite position पे आ जाएगी, फिर से मैंने, वो ही दूर वाले star से आतीवी light, ये far away star है f, n है nearby star, उसी star से आतीवी light देखी, कि वो इधर आ रही थी, और nearby star जो है, उससे आतीवी light के लिए, झाले आतीवी light के लिए जाएगी, झाले इएगी Citys, जसी दूर ओदा जाएगी, झाले आतीवी découv Mitte. कि वो ही जाएगी है से प्रीक्षागी, लिए। के लिए जाएगी. झाल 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 झाल